Hi guys, I am Keshav Khera from 91mobiles.com। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा फ़ोन का रिव्यू लाया हूं जिसने मार्केट में काफ़ी हाइप क्रिएट किया हुआ है और इस फ़ोन के रिव्यू के लिए आप भी काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। Apple iPhone को कम्पीट करने के लिए आए दिन सभी ब्रांड्स कोई ना कोई फ़ोन मार्केट में लॉन्च कर रहे हैं, पर वो सभी फ़ोन्स सक्सेसफुल नहीं हो पाते। पर मार्केट में एक ऐसा भी ब्रांड है जिसने एप्पल की नाक में दम किया हुआ है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सैमसंग की। और इस बार भी iPhone 6s को कम्पीट करने के लिए और कड़ी टक्कर देने के लिए सैमसंग अपने दो फ्लैगशिप फ़ोन लेके आया है, S7 और S7 Edge। पर इन फ़ोन के रिव्यू जानने से पहले देखते हैं इन फ़ोन की स्पेसिफिकेशंस को। इन फ़ोन्स के स्पेक्स तो काफ़ी अच्छे हैं, पर इन फ़ोन्स की सबसे खास बात यह है कि इन दोनों ही फ़ोन्स में है एक्सपैंडेबल मेमोरी का ऑप्शन, जो कि पिछली बार S6 और S6 Edge में नहीं था। सैमसंग ने अपने इस नए फ्लैगशिप फ़ोन के डिज़ाइन में ज़्यादा कुछ चेंजेस तो नहीं किए, पर फिर भी ये फ़ोन एक क्लासी और एलिगेंट फैक्टर देता है। शॉर्ट और सिंपल वर्ड्स में कहें तो सैमसंग ने अपनी डिज़ाइन लैंग्वेज में परफेक्शन हासिल कर ली है, क्योंकि इस फ़ोन में काफ़ी रिफाइनमेंट्स भी हैं, जैसे smoother edges, smoother back curve. और अगर आप इस फ़ोन को गौर से देखेंगे तो इस फ़ोन के फ्रंट ग्लास में भी हल्का सा कर्व दिया है। इस फ़ोन के फ्रंट और बैक दोनों में गोरिल्ला ग्लास 4 की प्रोटेक्शन है। इस फ़ोन के फ्रंट बॉटम में दिया है होम बटन ही इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जो कि काफ़ी रिस्पॉन्सिव भी है। इसकी वॉल्यूम की इस लेफ्ट साइड में है, पावर बटन राइट साइड में, इसके नीचे की तरफ है speaker grills, micro USB port और 3.5 mm ऑडियो जैक, और इसके ऊपर की तरफ दिया है सिम कार्ड ट्रे, जो कि एक हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे है। यही नहीं, S7 और S7 Edge की एक खास बात और है, और वो ये कि ये दोनों फ़ोन्स पानी में 30 मिनट तक रह सकते हैं। पर ऐसा ना हो कि आप इन दोनों फ़ोन्स को अपने साथ रोज़ धोएं, क्योंकि सैमसंग वाटर डैमेज वारंटी नहीं प्रोवाइड कर रहा। डिस्प्ले की ओर रुख करें तो जैसा हमने आपको बताया, इसमें दिया है 5 inch super AMOLED display with 2516 into 1440 pixels resolution और 571 ppi। इस फोन का display no doubts Apple iPhone 6s से काफ़ी बेहतर है। It's bright, crispier and gorgeous. Videos देखना वो भी इसके लाउड स्पीकर्स के साथ is icing on the cake. इसके अलावा टेक्स्ट पढ़ना हो या फिर वेब सर्फिंग करनी हो, इसका डिस्प्ले आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा और आपकी आईज पे स्ट्रेन नहीं डालेगा। इसके कलर्स काफ़ी वाइब्रेंट हैं और ब्लैक लेवल भी काफ़ी अच्छा है, जिसकी वजह से आउटडोर यूसेज में भी आपको परेशानी नहीं होगी। But unlike some recently launched phones, इस फ़ोन में डबल टैप टू अनलॉक का ऑप्शन नहीं है, बल्कि आप इसे जेस्चर से अनलॉक कर पाएंगे, जो कि थोड़ा इरिटेटिंग लगेगा।
सॉफ्टवेयर के मामले में Samsung S7 में आपको लेटेस्ट Android 6.0 मिलेगा। UI की बात की जाए तो Samsung के प्रीवियस फ़ोन्स की तरह ही इंटरफेस सेम ही है। It offers TouchWiz, जिसमें है मिनिमलिस्टिक सेक्शंस और ये एकदम सिंपल और नीट UI है। पर अगर आप थोड़ी डिफरेंट लुक चाहते हैं तो Samsung इसमें प्री इंस्टॉल्ड थीम्स भी प्रोवाइड कर रहा है। साथ ही इसमें है पॉपअप व्यू और पुराने Samsung phones की तरह ही डुअल विंडो का ऑप्शन भी। इसके साथ ही Samsung Galaxy S7 और S7 Edge दोनों में ही है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फीचर, जिससे आपको टाइम और नोटिफिकेशंस के बारे में पता चलता रहेगा। Now moving towards the performance. अब इतना महंगा फ़ोन है तो इसकी परफॉर्मेंस अच्छी होना भी लाजमी है। हमने इस फ़ोन में मॉडर्न कॉम्बैट 5 जैसी हेवी गेम खेली और हमने कोई भी लैगिंग इशू फेस नहीं किया। इसकी 4 GB RAM की वजह से इसकी परफॉर्मेंस बाय डिफ़ॉल्ट स्मूथ हो जाती है। App run without any sluggishness और इसके साथ ही इसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी इंप्रेसिव है। हमने इसमें वीडियो लूप टेस्ट किया और इसकी बैटरी 15 घंटे तक सर्वाइव कर पाई। पर इस फ़ोन में एक प्रॉब्लम है और वो ये कि ये फ़ोन बहुत जल्दी हीट अप होना शुरू हो जाता है। अगर ऐसा कोई ब्रांड है जो एप्पल फ़ोन्स के कैमरा को बीट कर सकता है तो वो है Samsung. Yes, that's right, Samsung ने इस फ़ोन में 16 मेगापिक्सल की जगह यूज़ किया है 12 मेगापिक्सल का कैमरा, जो कि कम पिक्सल होने के बावजूद भी काफ़ी इंप्रेसिव है। इसका कैमरा एकदम सिंपल है और ईजी टू यूज़ है। इसमें कुछ ऑप्शंस भी दिए हैं जैसे effect mode, HDR, timer, flash on off, picture size. इसके अलावा ऐप सेटिंग्स में भी जाके कुछ ऑप्शंस यूज़ कर सकते हैं जैसे motion photo which shows a video clip of what happened before the picture clicked. Right swipe करने पर भी कुछ और इंटरेस्टिंग ऑप्शंस आ जाते हैं जैसे प्रो मोड, टाइम लैप्स और भी काफ़ी कुछ। अब देखते हैं इस फ़ोन से क्लिक की गई कुछ पिक्चर्स को। चाहे रियर कैमरा हो या फ्रंट कैमरा, डे लाइट में क्लिक की गई पिक्चर्स काफ़ी इंप्रेसिव थी with good level of details. साथ ही लो लाइट कंडीशन में भी इसके कैमरा ने हमें इम्प्रेस किया। इसके साथ ही इस फ़ोन से वीडियो रिकॉर्ड करना किसी DSLR से कम नहीं और इसमें आप टाइम लैप्स और स्लो मोशन वीडियोस भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। Samsung Galaxy S7 Edge की कीमत है 56,900 रुपये और Samsung Galaxy S7 की कीमत है 48,900 रुपये। अब वक्त तो चला है वर्डिक्ट का, पर इस वर्डिक्ट से पहले हम आपको बता देते हैं Samsung S7 Edge के बारे में। Samsung S7 और Samsung S7 Edge हर मायने में सिमिलर हैं सिवाय स्क्रीन साइज के। Samsung S7 Edge में दी है 5.5 इंच की स्क्रीन और साथ में ये थोड़ी कर्व भी है और इस कर्व के अंदर छुपे हैं कुछ फीचर्स। आइए देखें।
जैसे आपको बताया कि इस फ़ोन में दिया है 5.5 इंच का डिस्प्ले और साइड में दिए हैं कर्व्ड एजेस, जो कि आपको Samsung Galaxy S6 Edge में मिलते थे। अगर आप इसको राइट की तरफ स्वाइप करेंगे तो ये एक एज पैनल आ जाता है, जिसमें आपको 9 एज पैनल तक यूज़ करने का ऑप्शन है। जैसे आपको मैं दिखा दूं कि फर्स्ट पेज पे है, आप मैसेज कंपोज कर सकते हैं, सेल्फी ले सकते हैं, टास्क डाल सकते हैं। इस पेज पे बेसिकली आप अपने टास्क के सारी एप्लीकेशंस डाल सकते हैं। नेक्स्ट पेज में अगर हम जाते हैं, नेक्स्ट पैनल में हम जाते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने कॉन्टैक्ट्स डाल रखे हैं, फ़ोन डाल रखे हैं, इंटरनेट डाल रखा है, गैलरी डाल रखी है। नेक्स्ट पेज पे इसको हम बोलेंगे कॉन्टैक्ट पैनल। इसमें आप सारे अपने कॉन्टैक्ट्स डाल सकते हैं और ऐड भी कर सकते हैं। Basically it works as a quick contact menu option. अब इस पेज को आप अगर स्वाइप करेंगे दोबारा से तो आप एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको दिखेगी याहू की, जिसमें आप सारी न्यूज़ देख सकते हैं, अप टू डेट रह सकते हैं सारी न्यूज़ से। इसके अलावा आपको दिखा दूं कि आप इस सेटिंग में जाके अपने पेजेस और भी ऐड कर सकते हैं। बेसिकली इन पेजेस को हम पैनल्स कहते हैं, एज पैनल्स। आप इसमें 9 पैनल्स तक डाल सकते हैं और हम आपको कहेंगे कि आप इसमें कम से कम पैनल रखेंगे तो ज़्यादा आसान रहेगा, यूज़ करने में आपके लिए ईजी रहेगा। इसके साथ ही इस एज का एक और फीचर भी है, आप इस एज पैनल्स को ऑन ऑफ तो कर सकते ही हैं यहाँ से, साथ ही आप इसमें एज फीड्स भी देख सकते हैं। अब एज फीड्स का मतलब ये है कि आप जब आपका फ़ोन लॉक में है 30 सेकंड्स तक कोई भी अगर आपको नोटिफिकेशन आती है तो आपको सारी नोटिफिकेशन दिखेंगी। जैसे कि आप स्टेप काउंट्स भी ऐड कर सकते हैं इसमें, एस हेल्थ के थ्रू आप इसमें याहू की न्यूज़ डाल सकते हैं, मिस्ड कॉल अलर्ट्स और मैसेजेस भी देख सकते हैं। और इसको आप ऑन ऑफ भी कर सकते हैं आपकी बैटरी सेव करने के लिए। पर हालांकि सैमसंग का कहना है कि इससे बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम नहीं होती। तो ऐसे ही कुछ फीचर्स है Samsung Galaxy S7 Edge में जो इसे Samsung Galaxy S7 से अलग बनाते हैं। पर दूसरे मायनों में अगर कैमरा की बात करें, परफॉर्मेंस की बात करें या फिर इसके फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें, सब कुछ सेम है। Samsung S7 में आपको मिलता है 3000 mAh की बैटरी और इसमें आपको मिल रही है 3600 mAh की बैटरी। तो नो डाउट्स इसकी बैटरी Samsung S7 से बेटर ही होगी। अब अगर आप आईफोन जैसे फीचर्स, ब्रांडेड या किसी क्लासी फ़ोन की तलाश में हैं तो आप Samsung Galaxy S7 को डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि इस फ़ोन में दिया है impressive camera, good battery life, smooth performance और वाइब्रेंट डिस्प्ले। यस, ये सारे फीचर्स आपको इस फ़ोन में मिलेंगे। और इस फ़ोन को अगर आप नहीं पसंद करते, थोड़ा बड़ी स्क्रीन चाहते हैं, तो आप Samsung Galaxy S7 Edge को भी खरीद सकते हैं।